दोस्तों, कल यानी कि सुपर संडे को Ipl 2024 के दो महामुकाबले खेले गए, जिसमें से पहला महामुकाबला दोपहर के तीन बजकर तीस मिनट से आईपीएल की पांच बार की चैंपियन चेन्नई सुपर किंग्स और संजू सैमसन की कप्तानी वाली राजस्थान रॉयल्स की टीम के बीच में चेन्नई के चेपॉक के मैदान पर खेला गया। आपको बता दें कि इस मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स के कप्तान संजू सैमसन ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, जहां पर राजस्थान की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए अपने पूरे 20 ओवर खेलकर और अपने 5 विकेट खोकर मात्र 141 रन बनाए। दोस्तों, 142 रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए चेन्नई की टीम ने 10 गेंदें शेष रहते ही 5 विकेट से इस मुकाबले को शानदार तरीके से अपने नाम कर लिया। वहीं पर दोस्तों, Ipl 2024 का दूसरा महामुकाबला शाम के साढ़े सात बजे से दिल्ली कैपिटल्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम के बीच में बेंगलोर के चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेला गया। दोस्तों, इस मुकाबले में RCB की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए इस मुकाबले को बेहतरीन तरीके से अपने नाम कर लिया। दोस्तों, आपको बता दें कि RCB और चेन्नई की टीम को इन महामुकाबलों में जीत मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं पर दोस्तों, राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स की टीम को इन मुकाबलों में हार मिलने के बाद आज के Points Table में तगड़ा झटका लगा है। और दोस्तों, इन दोनों ही मुकाबलों के खेले जाने के बाद Ipl 2024 का आज का Points Table पूरी तरह से बदल चुका है, जहां पर दोस्तों इन मुकाबलों के खेले जाने के बाद एक तरफ Points Table में कई टीमों को खुशखबरी मिली है, वहीं पर दूसरी तरफ कई टीमों को तगड़ा झटका भी लगा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि चेन्नई और RCB की टीम को इन महामुकाबलों में जीत मिलने के बाद आज के Points Table में कौन सी बड़ी खुशखबरी मिली है। और दोस्तों, आज के Points Table में राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स की टीम को कौन सा बड़ा झटका लगा है और आज के Points Table में कौन-कौन से बड़े बदलाव हो गए हैं और कौन-कौन सी टीमों को खुशखबरी मिली है और कौन-कौन सी टीमों को तगड़ा झटका लगा है। और दोस्तों, अब यहां से सभी टीमों को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए कितने-कितने मुकाबले और जीतने होंगे और अभी तक आज के Points Table में कौन-कौन सी टीमें कितने पायदान पर कितने अंकों और कितने नेट रन रेट के साथ में मौजूद हैं। दोस्तों, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, Ipl 2024 के आज के Points Table में सबसे नीचे की टीमों की बात करें, यानी कि नौवें और दसवें नंबर की टीम की बात करें तो नौवें नंबर पर आईपीएल की पांच बार की चैंपियन यानी कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली मुंबई इंडियंस की टीम मौजूद है। और दोस्तों, दसवें नंबर पर शिखर धवन की कप्तानी वाली पंजाब किंग्स की टीम विराजमान है।
इन दोनों ही टीमों ने Ipl 2024 में काफ़ी खराब प्रदर्शन किया है, जिसकी वजह से इन दोनों ही टीमों के आज के Points Table में मात्र आठ आठ अंक हैं और ये दोनों ही टीमें Ipl 2024 में प्लेऑफ की रेस से पूरी तरह से बाहर हो गई हैं। वहीं पर दोस्तों आज के Points Table में अगर बात करें आठवें नंबर की, तो आठवें नंबर पर यहां पर गुजरात टाइटंस की टीम मौजूद है। दोस्तों गुजरात ने Ipl 2024 में 12 मुकाबले खेले हैं, जिनमें से 5 मैचों में गुजरात को जीत मिली है और 7 मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। और आज के Points Table में गुजरात टाइटंस की टीम के 10 अंक हो गए हैं और माइनस वन पॉइंट जीरो छः तीन का काफ़ी खराब नेट रन रेट है। गुजरात टाइटंस की टीम के यहां से प्लेऑफ में पहुंचने के चांस बचे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अगर गुजरात टाइटंस की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करना है तो अपने बचे हुए दोनों मुकाबले जीतने होंगे और इसी के साथ में अपने नेट रन रेट को थोड़ा सा और बेहतर करना होगा। और दोस्तों इतना करने के बाद गुजरात टाइटंस की टीम को लास्ट में दूसरी टीमों पर भी निर्भर रहना पड़ेगा, तभी गुजरात की टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर सकेगी। और दोस्तों आज के Points Table में अगर बात करें छठवें और सातवें नंबर की, तो छठवें नंबर पर दिल्ली कैपिटल्स और सातवें नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स की टीमें अपने 12-12 अंकों के साथ में मौजूद हैं। दोस्तों RCB की टीम को इस महामुकाबले में शानदार जीत मिलने के बाद Ipl 2024 के आज के Points Table में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। इस मुकाबले के खेले जाने से पहले RCB की टीम Points Table में सातवें नंबर पर मौजूद थी, लेकिन दोस्तों अब इस मुकाबले को जीतने के बाद RCB की टीम Points Table में पांचवें नंबर पर पहुंच गई है। और दोस्तों आपको बता दें कि RCB को इस मुकाबले में जीत मिलने के बाद दिल्ली कैपिटल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स की टीमों को तगड़ा झटका लगा है। इन मुकाबलों को खेले जाने से पहले दिल्ली कैपिटल्स की टीम Points Table में पांचवें नंबर पर मौजूद थी और लखनऊ की टीम छठवें नंबर पर मौजूद थी, लेकिन दोस्तों अब इस मुकाबले को RCB के जीतने के बाद दिल्ली की टीम Points Table में छठवें नंबर पर पहुंच गई है और लखनऊ की टीम Points Table में सातवें नंबर पर खिसक गई है। दोस्तों दिल्ली और लखनऊ का नेट रन रेट RCB से खराब होने की वजह से ये दोनों ही टीमें RCB से नीचे पहुंच गई हैं। आपको बता दें कि RCB, दिल्ली कैपिटल्स और लखनऊ की टीमों को यहां से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अपने बचे हुए दोनों मुकाबले जीतने होंगे और इसी के साथ में अपने नेट रन रेट को भी बेहतर करना होगा। वहीं पर दोस्तों आज के Points Table में बात करें चौथे नंबर की, तो चौथे नंबर पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम मौजूद है और तीसरे नंबर पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम विराजमान है। इन दोनों ही टीमों के आज के Points Table में चौदह चौदह अंक हो गए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि अगर ये दोनों ही टीमें अपने बचे हुए मुकाबले जीतती हैं और अपने नेट रन रेट को थोड़ा सा और बेहतर करती हैं तो ये दोनों ही टीमें प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएंगी। वहीं पर दोस्तों आज के Points Table में पहले और दूसरे नंबर पर केकेआर और राजस्थान रॉयल्स की टीमें मौजूद हैं। यहाँ पर केकेआर की टीम के आज के Points Table में 18 अंक हो गए हैं और केकेआर की टीम ऑफिशियल रूप से प्लेऑफ में क्वालिफाई कर चुकी है। और दोस्तों दूसरे नंबर पर राजस्थान रॉयल्स की टीम अपने 16 अंकों के साथ में विराजमान है। राजस्थान की टीम को यहां से प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए मात्र एक मुकाबला जीतना होगा। तो दोस्तों ये रहा आज के Points Table का पूरा समीकरण। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि राजस्थान रॉयल्स और केकेआर के अलावा कौन-कौन सी दो टीमें सबसे पहले प्लेऑफ में क्वालिफाई करेंगी? आप हमें कमेंट करके अपनी कीमती राय जरूर दीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।